Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट में reservation के रिगार्डिंग hearing जारी है। ये मॉर्निंग में 11 एएम पर स्टार्ट हो चुकी थी और एक बजे तक बहस चलती रही। सभी एडवोकेट्स ने अपना अपना पक्ष रखा है। फोर्डा की तरफ से भी एडवोकेट दवे को शामिल किया गया है, जिन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि डॉक्टर्स की कमी को देखते हुए counseling जल्दी ही स्टार्ट की जाए। बेंच ने भी माना है कि counseling जल्दी स्टार्ट होने से डॉक्टर्स के आने से आमजन को काफ़ी फायदा होगा। सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने भी अपना पक्ष रखा है और कहा है कि अभी 27 परसेंट ओबीसी और 10 percent EWS reservation all India quota में लागू होना चाहिए, क्योंकि ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट में ऑलरेडी लागू है और एमडीएस की counseling भी जारी है, वो पहले शुरू हो चुकी थी। तो बच्चों, अभी सुप्रीम कोर्ट में hearing चल रही है। अभी एक बजे से डेढ़ बजे के बीच में लंच ब्रेक है और इसके बाद में ये reservation के रिगार्डिंग जो hearing है वो कंटिन्यू रहेगी। जो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता हैं वो अपना सबमिशन जारी रखेंगे और जल्दी ही आज इसके बारे में फैसला आने की पूरी पूरी संभावना है। अभी डेढ़ बजे यानी एक बजकर के तीस मिनट पर इस मैटर पर फिर से सुनवाई होगी, तो जो भी इसका डिसीजन रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फिर भी मैं आपको यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट में hearing हुई उसके कुछ पॉइंट्स मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, जिससे आपको एक आइडिया होगा कि सुप्रीम कोर्ट में क्या-क्या बहस हुई है। तो इसके बारे में जैसे ही ये निर्णय आ जाएगा, हम पूरी पूरी आशा कर रहे हैं कि ये निर्णय जल्द ही आएगा और आज ही आ जाएगा। तो जैसे ही निर्णय आएगा मैं आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।